दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Eklavya astrology में। और दोस्तों, आज का वीडियो नीच के गुरु यानी Debilitated Jupiter के ऊपर कि कब वो अभिशाप है, कब वरदान है, उसके सिम्टम्स क्या है और कारक को कैसे यूज किया जाता है ज्योतिष में, कारक कैसे यूज किए जाते हैं, कैसे कालपुरुष कुंडली को यूज करके आप Debilitated प्लेनेट के रिजल्ट्स को जान सकते हैं। ठीक है, कि आप कहाँ पर मिस्टेक करने वाले हैं, कहाँ पर आपसे गलती होती, कहाँ आप भ्रम में पड़ने वाले हैं, कहाँ आप राहु के चंगुल में फंसने वाले हैं। ठीक है, उसका कौन सा ऐसे कार्य करेगा जिससे आदमी अपने बाद की एज में बहुत प्रॉब्लम में आएगा और गंभीर बीमारियों के शिकार हो जाते हैं लोग, और उसकी remedies भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो उससे पहले जैसा सबको मालूम है कि स्पेशल थर्टी कोर्स लॉन्च हो चुका है, तो अगर आप कोर्स करना चाहते हैं जहां पर ज्योतिष, वास्तु, भृगुनंदी नाड़ी, लाल किताब, आयुर्वेद, योग और स्पिरिचुअल remedies और मंत्र, ये सब सिखाया जाएगा, उसके लिए आप एनरोल कर सकते हैं, ढाई साल कोर्स चलेगा। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं और मैं आपको स्क्रीन शेयर कर देता हूं कि Debilitated Jupiter है ना, कब खराब है और कब बहुत खराब है और कब अच्छा है। ठीक है, दो चीजें देखते हैं। देखिए, कालपुरुष कुंडली में कैप्रिकॉन जो है दसवीं राशि है और जुपिटर वहां पे। जुपिटर क्या है? जुपिटर आपके मॉरल वैल्यूज है, है ना। जुपिटर आपका ज्ञान है, विजडम। जुपिटर भारी प्लेनेट है ना, भारी प्लेनेट है, तो जो आपके अंदर एक होता ना, एक वजन जिसको हम कहते हैं, है ना, वो है जुपिटर। आपकी बातों का वजन, आपके ज्ञान का वजन, दोनों। दूसरा, जुपिटर जीव कारक होता है, जीव कारक होता है जुपिटर, और जुपिटर होता है आपकी आ, नोज, प्राणवायु, प्राणवायु है ना, ब्रीदिंग। दूसरा, जुपिटर कारक है सेकंड हाउस का, फिफ्थ हाउस का और इलेवेंथ हाउस का और नाइन्थ हाउस का भी। ठीक है, मान के चलिए। ठीक है, तो जुपिटर आप आकाश तत्व को रिप्रेजेंट करता है, जुपिटर आकाश तत्व को रिप्रेजेंट करता है। जुपिटर रिप्रेजेंट करता है ओपननेस, दूसरों को एक्सेप्ट करने की कितनी आपके अंदर कला है, ताकत है, जुपिटर उसको रिप्रेजेंट करता है। बहुत सारे लोगों के हिसाब से जुपिटर कैप्रिकॉन का बहुत अच्छा है कलयुग में, और जुपिटर एग्जॉल्टेड को सोचते हैं कि जुपिटर एग्जॉल्टेड था भगवान राम के चार्ट में तो उन्होंने सफर किया। तो आपको बता दूं कि जुपिटर एग्जॉल्टेड था भगवान राम के चार्ट में, तभी वो भगवान राम बने, क्योंकि उनके अंदर वो दूसरों को ऊपर उठाने, इमोशनली हील करने, क्योंकि जुपिटर कहाँ पे होता है? कर्क राशि में उच्च का होता है। ठीक है, ऐसा गुरु, ऐसा व्यक्ति, ऐसा जीव जो आपके हृदय में परिवर्तन कर दे। जुपिटर अपने से अष्टम भाव में जाकर के एग्जॉल्टेड होता है, तो इसीलिए वो इमोशनल सेंसिटिव ज्यादा होता है। ठीक है, लेकिन लोग उसको धोखा दे सकते हैं, ये संभावना बढ़ जाती है जब जुपिटर कर्क राशि में हो तो। लेकिन बहुत ही आशावादी इंसान और दूसरों को ऊपर उठाने वाला होता है, ठीक है। दूसरा Jupiter कैप्रिकॉन। अब Jupiter कैप्रिकॉन में बहुत सारे लोग खराब मानते हैं, शनि की राशि में है, जीव फंस चुका है किसमें, आप देखिएगा ये अर्थ त्रिकोण का एक हाउस है, ठीक है, शनि का हाउस है। तो अब फंसा हुआ है एक ऐसा ब्राह्मण, ऐसा ज्ञानी व्यक्ति जो अब सांसारिक चीजों में फंस चुका है, ठीक है ना, जबकि Jupiter का ये ट्रेट है नहीं। तो Jupiter Debilitated कब खराब होता है? मान लीजिए Jupiter Debilitated बैठा हो कहीं पे, तो सबसे पहले इसको खराब करता है राहु, फिर आता है सैटर्न और फिर आता है मार्स। लेकिन ये खराब करने के तरीके अलग अलग होते हैं, ठीक है ना। जैसे कालपुरुष कुंडली के हिसाब से मान लीजिए Jupiter कैप्रिकॉन का बैठा हो और राहु दशम में बैठ जाए, किसी का Jupiter कैप्रिकॉन में बैठा हो राहु दशम में बैठ जाए, तो यहाँ पे Jupiter जो आप जीव है उसको पॉल्यूट कर देगा राहु, क्योंकि राहु पॉल्यूट करता है, राहु करप्शन है, राहु करप्शन है, यानी कि कालपुरुष कुंडली में Jupiter टेंथ हाउस में है, कालपुरुष कुंडली कैप्रिकॉन में है ना, Debilitated हो जाता। जन्म कुंडली में अगर राहु दशम में बैठा, मान लीजिए भाई Jupiter आपका बैठा हो पंचम भाव में कैप्रिकॉन का, राहु दशम में बैठ जाए, ठीक है, ये सेम चीज है, राहु दशम में बैठ जाए तो ये Jupiter आपको वर्स्ट स्थिति में लेके जाएगा, ठीक है, इसको समझिएगा। ये कालपुरुष कुंडली का राहु का टेक्निक है, मैंने एक्सप्लेन किया था यूट्यूब पे, राहु शिखी चक्र, कालपुरुष कुंडली राहु शिखी चक्र, ठीक है। तो Jupiter क्या करता है यहाँ पे, Jupiter ज्ञानी लोगों के साथ या ज्ञान का दुरुपयोग, ऐसे व्यक्ति जिसने ज्ञान का दुरुपयोग किया है, ठीक है। राहु क्या है, हल्की चीज को रिप्रेजेंट करता है, तो Jupiter ऑलरेडी नीच का है, कालपुरुष कुंडली में राहु, कालपुरुष कुंडली में Jupiter टेंथ में बैठा हुआ है आ, मकर में, और राहु आपका दशम में है, तो ये और ज्यादा खराब हो जाएगा। लीवर स्टमक से रिलेटेड इशू, मेल चाइल्ड ना होना, आपकी Lineage का आगे ना बढ़ना, मॉरली करप्ट होना। हालांकि धन देगा, ऐसा धन दे सकता है जो आप बहुत इजी वे में कमा सकते हैं, और आपके अंदर हल्कापन देता है, ठीक है, करप्ट करता है, Jupiter के कारक तत्व को करप्ट करेगा, उसके ज्ञान को करप्ट करेगा। गुरुओं के साथ ना बनना, ठीक है, गुरु को धोखा देना, चीटिंग, क्योंकि राहु चीटिंग भी है, ठीक है, ये सारे यहाँ पे हो जाएंगे, क्योंकि राहु कर्म में भी आ गया, Jupiter जो मैंने कहा जो मॉरल्स वैल्यूज हैं वो नीच का हो गया, ठीक है, ये एक कंडीशन है। अब इसके साथ अगर सैटर्न बैठ जाए कहाँ पे, सेकंड हाउस में, ग्यारहवें हाउस में और पंचम में, ठीक है, तो ये और ज्यादा खराब हो गया। ऐसा क्यों? क्योंकि जिस Jupiter कारक है सेकंड हाउस, पंचम, नवम और ग्यारहवें का, ठीक है ना, तो अब सिम्टम क्या होगा? सिम्टम यही होंगे, ब्राह्मण का अपमान करना, गुरुओं के साथ ना बनना, ठीक है, मेल चाइल्ड नहीं होना। लेकिन ये Jupiter आपको मटेरियलिस्टिक चीजें देगा, ठीक है ना। जुपिटर कैप्रिकॉन में बैठा दीजिए और फिर देखिए कि दो पांच नौ ग्यारह में कौन सा मैलेफिक है। अगर राहु दशम में है तो एफ्लिक्शन में आ गया, ये जुपिटर खराब हो जाएगा। स्पेशली अगर नाइन्थ का लॉर्ड भी खराब हो गया, क्योंकि जो नाइन्थ हाउस आपके धर्म कर्म को रिप्रेजेंट करता है। ऐसे लोग देखिए, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, धर्म और ज्योतिष के नाम पे लोगों को बेवकूफ बनाते हैं या एनजीओ खोल लेते हैं, फिर जो दो नंबर का पैसा आएगा पॉलिटिशियंस उसको वाइट करते हैं। जैसे आसाराम जैसे लोग या और लोग जो जिनके ऊपर बहुत बड़े बड़े इल्जाम हैं, लेकिन बड़े लोग उनको बड़ा धार्मिक समझते थे ना, बड़े गुरु गुरु मानते। अब इसमें यह भी हो सकता है कि आपकी गुरुओं के साथ ना बने, आपको गुरु ना मिले, सही ज्ञान ना मिले और आप करप्ट ज्ञान का हिस्सा बन जाए। इसमें यह भी जुपिटर Debilitated, जुपिटर खराब होने की निशानी है। पैसा नहीं टिकेगा, हैप्पीनेस नहीं होगा उसकी लाइफ में, शो बहुत करेगा अपने धर्म कर्म अपने ज्ञान का, बहुत हल्का हो जाता है जुपिटर, ठीक है ना। जुपिटर भारी है लेकिन वो नीच का होगा तो हल्का हो गया, बहुत हल्का, जीव खुद नीच का हो गया, ठीक है। तो नीच प्रवृत्ति, नीच प्रवृत्ति या नीच कार्य कौन से होते हैं, ठीक है। अगर आप देखेंगे इलीगल तरीके से धन कमाना, सट्टा लॉटरी से धन कमाना, ठीक है, दूसरों से पैसा ऐंठ लेना, ठीक है, जहां पर पांच रुपए का चार्ज करना चाहिए वहां पे पच्चीस रुपए का चार्ज करते हैं आप, तो ये भी आपके जुपिटर खराब होने की निशानी। मेहनत का जो खमा, कमाता है और खाता है, समझ लीजिए उसका जुपिटर अच्छा है। जुपिटर वो धन है जो आपके पास मेहनत से कमाया हुआ है, जो जायज धन है, ठीक है। और आपके चार्ट में ये है और आपके सिम्टम्स ऐसे हैं, पैसा नहीं टिकता है, मेल चाइल्ड को इश्यूज हैं, लीवर स्टमक साइनस के इश्यूज हैं, नाक भरा हुआ रहता है, तो आपका जुपिटर खराब है, ठीक है। आपको फ्री सेवा करनी चाहिए, है ना, मंदिरों में जाकर के साधु महात्मा ज्ञानी लोगों की फ्री सेवा करनी चाहिए, ठीक है। और ये खराब स्थिति में और कब आ जाता है, मैंने कहा राहु दशम में हो, जुपिटर Debilitated हो जाए कहीं पर भी, या सैटर्न बैठा हो दो पांच नौ ग्यारह में, क्योंकि जुपिटर वहां का कारक है, ठीक है, या दो पांच नौ ग्यारह में सैटर्न बैठा हो, राहु ग्यारहवें में बैठा हो, पंचम में बैठा हो, तब भी जुपिटर खराब। एक और स्थिति में जुपिटर Debilitated खराब होता है, वो है मान लीजिए जुपिटर Debilitated है और सेकंड हाउस में राहु धनी राशि में बैठा, क्योंकि जुपिटर जो है, अब जुपिटर Debilitated हो, मान लीजिए एक और कंडीशन हो जाए, जुपिटर Debilitated हो जाए और राहु लगन में धनु राशि का बैठ जाए, तो क्या हुआ, जो जीव की मूल त्रिकोण राशि है धर्म की, उसमें राहु बैठ गया, यानी कि करप्ट कर दिया उसको, ठीक है, ऑब्सेशन दे दिया, क्लाउडेड विजन देता है, ठीक है। अब जुपिटर जहां पर भी बैठेगा वो राहु की एनर्जी लेके बैठेगा, तो ऐसा व्यक्ति के पास धन तो होगा, लेकिन कहीं ना कहीं उसको स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां बाद में बहुत बड़ी, लीवर से रिलेटेड, डायबिटीज से रिलेटेड, ठीक है। तो ऐसे लोगों को थोड़ा सा ध्यान ये रखना चाहिए कि कभी भी किसी के धर्म को लेकर के बहुत ज्यादा कट्टरता, किसी गुरु के पर तरफ ज्यादा कट्टरता है, गुरु के साथ चीटिंग करना या गलत नॉलेज को पास ऑन करना, करप्टेड नॉलेज का पास ऑन करना भी एक बहुत बड़ा क्राइम या कह लीजिए कि एक बहुत बड़ा पाप हो जाता है, ठीक है। तो जुपिटर इन कंडीशंस में डेबिलिटेड होकर के, ये कंडीशंस अगर आपके चार्ट में है तो खराब है। अब मान लीजिए अच्छा कब है, अच्छे का मैं आपको बताता हूं कि जुपिटर डेबिलिटेड हो और सैटर्न साथ में बैठा हो, सैटर्न उसके ट्राइन में बैठा हो और सैटर्न ऐसे बैठ जाए। ट्राइन की बात है कि जुपिटर जहां पर भी बैठा है उसके ट्राइन में सैटर्न या साथ में सैटर्न, तो ये धर्म कर्म अधिपति योग बनाता है। धर्म कर्म अधिपति योग, संघर्ष से ज्ञान की प्राप्ति, बहुत नीचे से उठ करके ऊपर की तरफ जाता है। दूसरा, जुपिटर डेबिलिटेड हो और सैटर्न उसको देखे, तो आप देखिएगा जब सैटर्न जुपिटर के ऊपर से ट्रांजिट करेगा, ठीक है, मान लीजिए इस, इस तरीके की कंडीशन है, तो सैटर्न जब 35 से 36 वर्ष के बीच में जब जुपिटर के ऊपर से ट्रांजिट करेगा तो वो गोल्डन पीरियड हो जाएगा, यानी जुपिटर उसको मटेरियलिस्टिक करियर राइज देगा ही देगा। तो जुपिटर डेबिलिटेड एक बून भी आपको साबित होता है, स्पेशली जब सैटर्न उसके ऊपर से जाए सेकंड राउंड में, आपके करियर में ग्रोथ आपको कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी देगा, ठीक है दोस्तों। तो ये जुपिटर और को कैसे देखते हैं, उसके कारक को कैसे देखते हैं और कैसे उसको जो है जुपिटर अच्छे रिजल्ट देता है, ठीक है। जुपिटर अगर बैठा हो आपका, क्या जुपिटर मान लीजिए नीच का है और चंद्रमा के साथ बैठा हुआ है, तो भी आपका जुपिटर अच्छे रिजल्ट देता है डेबिलिटेड होकर के भी, ठीक है। आप लेकिन इतने ज्यादा इमोशनल सेंसिटिव हो जाते हैं या आशावादी हो जाते हैं कि आपको लोग बेवकूफ बना सकते हैं, तो चीटिंग प्रोन हो जाते हैं आप। बदलाव रहेगा, यात्राएं जीवन में बहुत करनी पड़ेगी, ठीक है। तो मून के घर में क्योंकि जुपिटर एग्जॉल्ट होता है तो जुपिटर को बल मिलता है यहाँ पे, ठीक है। जुपिटर अच्छा होगा तो आपके अंदर इमोशंस होंगे, आप दूसरों की फीलिंग भावनाओं को समझेंगे, आपके अंदर वो कनिंगनेस नहीं होगी, ठीक है। आप समझिए, जुपिटर अच्छे होने का मतलब ये नहीं है कि आपके पास पैसा पैसा आएगा लेकिन वो भूख बढ़ती रहेगी और ठीक है ना। शिक्षक जो है जुपिटर होता है, है ना, साधारण सा होता है, ज्ञान बांटता है, लोगों के स्टूडेंट्स का भविष्य बनाता है। लेकिन बहुत सारे लोग शिक्षक ऐसे होते हैं बहुत कमर्शियलाइज ज्ञान बांटते हैं, जैसे आप आजकल आपने देखा कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, बहुत कमर्शियलाइज है, उन्हें कोई मतलब नहीं है ज्ञान देने से, उनको मतलब है बिजनेस से। तो ये खराब जुपिटर की निशानी।
ठीक है, Jupiter अच्छा होने की डेफिनेशन अब बदल गई है क्योंकि ये कलयुग है। Jupiter कैप्रिकॉन में है, मेरे पास तो बहुत पैसा है, मेरा Jupiter बहुत अच्छा है, लेकिन वो ऐसा नहीं है। ठीक है, तो दोस्तों ये आज का वीडियो था Jupiter Debilitated के ऊपर कि Jupiter Debilitated कब अच्छा होता है, कब खराब, और किस स्थिति में खराब है, उसके Symptoms क्या है, उसकी remedies क्या है, Remedy क्या है। तो जिन लोगों को डाउट है कि Jupiter कैप्रिकॉन तो एक साल तक रहता है जी, तो सब क्या ऐसे ही होंगे, बिल्कुल सही कहा आपने। तो Jupiter कैप्रिकॉन सबके लिए नहीं है। मैंने कहा कंडीशंस कि उस Jupiter जिस हाउसेस का कारक है, जिस हाउसेस का कारक है दो पाँच नौ ग्यारह, उसमें अगर सैटर्न मार्स का इन्फ्लुएंस आ गया, ठीक है, Jupiter कैप्रिकॉन में है और राहु दशम में आ गया, ठीक है, क्योंकि मैंने एक टेक्निक बताया था आपको कि राहु दशम में हो और कैप्रिकॉन में जो भी प्लैनेट बैठे उसके कारक तत्व को खराब करता है। जैसे मून बैठा कैप्रिकॉन में और राहु दशम में हो, ये कालपुरुष कुंडली का टेक्निक है। तो क्या होगा, मून के कारक तत्व को प्रभावित करेगा, पल्यूट करेगा राहु। सो, सब लोग Debilitated Jupiter वाले ये कंडीशंस को चेक करें कि आपके चार्ट में क्या ऐसी कंडीशंस हैं, तभी आपका Jupiter खराब है। बराक ओबामा के चार्ट में Jupiter सैटर्न बैठा हुआ, बहुत अच्छा आदमी है ना, धर्म कर्म अधिपति योग बना दिया। यानी कि Jupiter के साथ जब सैटर्न बैठ रहा है तो धर्म कर्म अधिपति, क्योंकि Jupiter उसके कर्म कर्म को इफेक्ट करता है सैटर्न के साथ आके। लेकिन जब वही सैटर्न उसके कारक हाउसेस में जाता है तो Jupiter को पोल्यूट करता है। ठीक है, अब धनु राशि में राहु बैठा हो, Jupiter Debilitated हो, तब भी मैंने कहा कि Jupiter करप्ट हो गया आपका और खराब हो गया, Debilitated Jupiter खराब हो गया, क्योंकि Jupiter की मूल त्रिकोण राशि है और Jupiter राहु की एनर्जी लेके बैठेगा। तो इस तरीके से कारक हाउसेस, ट्रांजिट और बहुत सारी चीजें देखी जाती है जो हमारे लिए प्रेडिक्शंस करने में, चार्ट देखने में, हमें समझने में आसानी होती है। तो जब भी कोई आप प्लैनेट देखते हैं तो डी वन को समझिए। मैंने कहा है पूरी जीवन बीत जाएंगे डी वन समझना, डी वन नहीं समझ पाएंगे, है ना। बहुत सारे लोग जब उन्हें समझ में नहीं आता डी वन से तो कहते हैं डी टेन डी सिक्सटी देखूंगा। डी वन में सब एस के मेहता साहब गारंटेड एस्ट्रोलॉजर थे, चंद्र कुंडली और लगन कुंडली से ही सारा प्रेडिक्शन करते थे, कभी देखा ही नहीं डी टेन डी नाइन, और लिख के देते थे। और ये जितने भी डी टेन डी सिक्सटी करते हैं उन्होंने आज तक कोई प्रेडिक्शन कुछ कर नहीं पाए। तो मास्टर करिए डी वन को, उसमें बहुत कुछ छुपा हुआ है, कालपुरुष कुंडली को मास्टर करिए। ठीक है दोस्तों, चलिए लेता हूँ अलविदा, प्रणाम।